हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। डियर स्टूडेंट्स, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने बोर्ड एग्ज़ाम 2023 हेतु class12englishliterature का ब्लूप्रिंट जारी कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है class12englishliterature का ब्लूप्रिंट। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में आपको बताया जाने वाला है कि आपकी जो बोर्ड परीक्षा होगी englishliterature की, उसमें जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो किस तरह के पूछे जाएंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कितने होंगे और पिछले वाले पेपर से ये पेपर कितना डिफरेंट होगा। तो स्टूडेंट्स लास्ट तक ज़रूर बनिए, बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और englishliterature से संबंधित इसी तरह की और वीडियोज़ अगर आप देखना चाह रहे हो तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि नई वीडियो जैसे ही चैनल पे अपलोड की जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो बात करते हैं अपने englishliterature के ब्लूप्रिंट की। और ध्यान रखिएगा ये जो ब्लूप्रिंट है इसी के अनुसार बोर्ड परीक्षा के अंदर पेपर आपको देखना, देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले जो आपकी बोर्ड परीक्षा होगी englishliterature की वो 80 नंबर की होगी, जो कि आप देख सकते हो। और टाइम जो मिलने वाला है पेपर सोल्व करने के लिए वो 3 घंटे 15 मिनट मिलने वाले हैं। जो पेपर आपको जो दिया जाएगा बोर्ड एग्ज़ाम के अंदर englishliterature का, तो सबसे ऊपर ही ऊपर जनरल इंस्ट्रक्शंस होगी जो आप देख सकते हो। जनरल इंस्ट्रक्शंस जिसमें पॉइंट नंबर 1 यही कहता है कि आप अपने जो रोल नंबर है वो पेपर के ऊपर लिखें। उसके बाद दूसरा जो पॉइंट है वो ये कहता है कि सारे क्वेश्चंस करने कंपलसरी है। और तीसरा जो पॉइंट है वो ये है कि प्रत्येक क्वेश्चन का जो जवाब है वो दी गई आंसर बुक के अंदर ही लिखे। नेक्स्ट जो चौथा पॉइंट है वो ये कहता है कि जो भी पार्ट आप कर रहे हो उस पार्ट के क्वेश्चन एक साथ लिखे, दूसरे पार्ट के क्वेश्चन के बीच में न लिखे। और उसके बाद आगे देखिए कि अगर कोई एरर या डिफरेंस या कोई contradiction in Hindi and English version में अगर आपको क्वेश्चन पेपर में मिलती है तो question of Hindi version should be treated valid. तो हिंदी वर्जन का जो क्वेश्चन है वही वैलिड माना जाएगा। तो ये पांच क्या होगी जनरल इंस्ट्रक्शंस। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, अपना जो पेपर है उसको देखते हैं। अपना पेपर जो आप देख सकते हो इस तरह का आएगा। सबसे पहले जो आएगा वो सेक्शन ए होगा, रीडिंग सेक्शन होगा। रीडिंग सेक्शंस आप देख सकते हो, रीडिंग सेक्शन में अनसीन पैसेज दिया होगा। अनसीन पैसेज आप देख सकते हो अलग-अलग पैरा, पैराग्राफ के अंदर आपको मिलने वाला है और ये तीन पैराग्राफ, चार पैराग्राफ में आपको मिलने वाला है। और सबसे यानी कि अलग बात अब की बार आपको जो देखने को मिल रही है अनसीन पैसेज में कि इसके जो क्वेश्चन होंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे और प्रत्येक का आंसर देने, सही जवाब देने पर आपको एक नंबर मिलेगा। तो देखिए ये अनसीन पैसेज के क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप में, तो आप देख सकते हो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन दे रखा है। पैसेज दे करके आपको पैसेज पढ़ना है और पैसेज का क्या करना है, जवाब देना है। तो इस तरह से इसके अंदर आप देख सकते हो तीन जो क्वेश्चन है वो ऑब्जेक्टिव टाइप है। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स कुछ अलग भी है, जो ऑब्जेक्टिव टाइप के अलावा जो डिस्क्रिप्टिव टाइप भी आपको यानी कि क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। और लास्ट के अंदर देखिए आपको क्या मिल रहे हैं, सेम एज वर्ड लिखने का भी मिल रहा है। लेकिन सबसे अलग बात अब की बार ये देखने को मिल रही है सेम एज वर्ड में, जो सेम एज वर्ड दे रखा है तो ये आगे आपको ब्रैकेट में पता चलेगा कि इसका जवाब कौन से पैराग्राफ में मिलेगा। जैसे वेरी अर्ली है तो ये पैराग्राफ नंबर वन के अंदर इसका जवाब मिलेगा, पूरे पैसेज को आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बिजनेस डीलिंग है तो पैराग्राफ नंबर तीन में इसका जवाब मिलेगा। तो इस तरह से ये रहने वाले हैं और आठ नंबर का ये पैसेज होगा। उसके बाद देखिए दूसरा जो पैसेज है ये पोइट्री के रूप में है और इसमें भी क्या दे रखा है, इसमें भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन दे रखे हैं, आप देख सकते हो। जो भी आपको राइट लगे वो आप कर दीजिएगा। इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। इसमें भी देखिए तीन ऑब्जेक्टिव टाइप है, उसके बाद डिस्क्रिप्टिव है और लास्ट के अंदर देखिए इसमें सिमिलर वर्ड भी आपको ढूंढना है। तो ये हो गया। अब सेक्शन बी देखिए स्टूडेंट्स, सेक्शन बी के अंदर राइटिंग सेक्शन है जिसमें 150 से लेकर के 200 वर्ड्स में आपको क्या लिखना है, ऐसे लिखना है कोई दो में से एक पर, जैसे मोबाइल एडिक्शन होगा या role of womens in society. Next जो है चौथा, इसके अंदर आपको क्या करना है ये आप देख सकते हो, आपको importance of yoga in students life, इसके ऊपर आपको स्पीच डिलीवर करना है और ऑप्शन में जो क्वेश्चन आएगा वो आर्टिकल का आएगा। तो आप आर्टिकल भी कर सकते हो, अगर आर्टिकल आ रहा है तो आर्टिकल कर दीजिए, वरना स्पीच कर दीजिए। अब सेक्शन सी देखिए, सेक्शन सी में स्टूडेंट्स आपको नई चीज़ क्या देखने को मिल रही है। वैसे तो ये टॉपिक नया नहीं है, लेकिन नया ये है कि अब की बार जो लिटरेरी टर्म्स जो चार आती थी पहले भी, अब की बार भी चार ही आएगी, लेकिन अब की बार चार में से आपको तीन करनी होगी।
उससे पहले जो पेपर में पूछा जाता था वो चार में से दो करनी होती थी, इसलिए अब की बार ध्यान रखिएगा दो नहीं करनी है, आपको पूरी तीन करनी होगी, तब जा कर के नंबर मिलेंगे। तो ये लिटरेरी टर्म्स का अलग है, अब की बार थोड़ा दो की बजाय तीन करना है। अब देखिए एक नई चीज़ और देखने को मिली है स्टूडेंट्स, नई चीज़ लिटरेचर के अंदर ये देखने को मिली है कि एक सीन पैसेज भी आएगा। क्या आएगा? सीन पैसेज, जो कि पहली बार ट्वेल्थ क्लास के englishliterature में आपको देखने को मिलेगा। जो आपका जो प्रोज सेक्शन है, उस प्रोज सेक्शन से जो चार पांच चैप्टर है उनसे आपको कोई भी पैसेज दिया होगा और पैसेज दे करके उसके नीचे क्वेश्चन दिए होंगे और उन क्वेश्चन का जवाब आपको उसे पैसेज से आपको लिखना होगा, जो आप देख सकते हो पैसेज। उसके बाद देखिए 80 से 100 वर्ड्स के अंदर आपको लिखना है, छः नंबर का ये हो गया। देखिए स्टोरी से क्वेश्चन पूछा गया है इसके अंदर, तो एक तो सेंट्रल आइडिया पूछा गया है, इसमें पोइट्री सेक्शन है, सॉरी वन सेंटीमीटर आ गया, एक तो इसका आ गया एक सेंटीमीटर, और ये स्टोरी का हो गया ये तो। और उसके बाद देखिए why do you think doctor Margolin had the curious experience at the wedding half, तो ये स्टोरी से नहीं ले रखा है, ये छः नंबर का है। अगला देखिए कोई दो करने हैं आपको, आंसर एनी टू, कोई दो करने हैं इनमें से। तो क्वेश्चन नंबर तेरह आप देख लीजिए, दो नंबर का है। चौदहवां देखिए करेक्टर स्केच पूछा है मंजुला का, चाहे तो ऊपर वाला कर दीजिए या नीचे जो दे रखा है कि what is the new birth for Prabhriti, यहाँ पर प्रभृति की जगह प्रकृति आना चाहिए था, तो प्रकृति आपको यानी कि लिखना है। तो आप ये कर सकते हो, जो चौदह प्रश्न है इनमें से आपको एक करना है, तो आप देख सकते हो। उसके बाद पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस तक ये प्रश्न है और उन्नीसवें में भी ऑप्शन में दे रखा है, जो भी आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो। तो उसके बाद देखिए आंसर देना है आपको एट्टी से हंड्रेड वर्ड्स में। क्वेश्चन नंबर बीस, इसमें दो क्वेश्चन दे रखा है, आपको एक करना होगा। उसके बाद फिफ्टी वर्ड्स में, तो इक्कीसवें में भी दो प्रश्न दे रखे हैं, आपको एक करना होगा। और उसके बाद हंड्रेड वर्ड्स में देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस और तेईस, तो इसमें ऑप्शन वाले प्रश्न है। तो इस तरह से आपका englishliterature का जो पेपर होगा बड़ा लेंदी पेपर होगा, बहुत ही बड़ा पेपर होने वाला है। तो आप इस पेपर के हिसाब से अपनी तैयारी है वो जारी रखिए। किसी प्रकार का इंग्लिश में लिटरे-, englishliterature में कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स के अंदर आप ज़रूर बताइएगा। और भी englishliterature की मॉडल पेपर से संबंधित, मोस्ट इम्पोर्टेंट पर्सन से संबंधित मैं वीडियो लेकर के आ रहा हूँ, तो मेरे चैनल पे बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि जैसे ही नई वीडियो अपलोड की जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। Thank you for watching.